नमस्ते और मेरे YouTube channel में आपका स्वागत है। स्थानीय अधिकारियों के अनुसार लापता विमान एक सफेद और नीले रंग का Cessna 172 विमान है, जिसे आखिरी बार 20 फरवरी 2023 की दोपहर Albay के ऊपर उड़ान भरते हुए रडार पर देखा गया था। विमान में दो यात्री, एक pilot और एक सह pilot और सवार थे। स्थानीय समयानुसार अपराह्न लगभग चार बजे बजे Legazpi City Domestic Airport पर उतरना था। स्थानीय निवासियों और मछुआरों की मदद से लापता विमान और उसके यात्रियों की तलाश के लिए खोज और बचाव दलों को तैनात किया गया है। भारी बारिश और तेज हवाओं सहित खराब मौसम की स्थिति से खोज अभियान बाधित हुआ है, जिससे दृश्यता खराब हो गई है और खोज क्षेत्र को नेविगेट करना मुश्किल हो गया है। क्षेत्र में लापता Cessna विमान से जुड़ी पिछली घटना अक्टूबर 2022 में हुई थी, जब एक Cessna 210 विमान भी बिना किसी निशान के गायब हो गए। व्यापक खोज प्रयास के बावजूद पिछले विमान से कोई मलबा या मलबा नहीं मिला है और इसके यात्रियों का भाग्य अज्ञात है। नवीनतम update के अनुसार लापता Cessna 172 विमान और उसके यात्रियों की तलाश और बचाव अभियान अभी भी जारी है, लेकिन अभी तक विमान का कोई सुराग नहीं मिला है। खोज क्षेत्र में Albay क्षेत्र में भूमि और समुद्र का एक विस्तृत खंड शामिल है और अधिकारी किसी भी संभावित सुराग के लिए आसपास के प्रांतों के साथ भी समन्वय कर रहे हैं। विमान के लापता होने का कारण अभी भी अज्ञात है और क्या हुआ यह निर्धारित करने के लिए जांच चल रही है। हालांकि घटना के समय क्षेत्र में खराब मौसम की स्थिति ने चिंता जताई है कि विमान के लापता होने में इसकी भूमिका हो सकती है। उसी क्षेत्र में Cessna 210 विमान के लापता होने की पिछली घटना ने इस बारे में बढ़ती चिंता को बढ़ा दिया है। क्षेत्र में उड़ान की सुरक्षा। स्थानीय अधिकारियों ने दोनों घटनाओं के कारणों की पूरी तरह से जांच करने और भविष्य में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए उपाय करने का वादा किया है। विमान को आखिरी बार 790 मीटर की ऊंचाई पर गुडफाउंड सीमेंट कॉप के ऊपर सुबह छह बज के अड़तालीस मिनट बजे देखा गया था, लेकिन ये बहुत नीचे उड़ रहा था। उत्सर्जित करना, गायब होने से पहले धुआं और गड़गड़ाहट की आवाज करना, वरिष्ठ निरीक्षक ने कहा। कैमलिंग फायर स्टेशन के प्रमुख हमोर लागुएल्स ने बेंटोनन गांव के प्रमुख पाब्लो मिरारन की एक रिपोर्ट जारी की। सैंटियागो ने कहा कि Albay और कैमरीन सुर प्रांतों में खोज और बचाव दलों को तैनात किया गया था। मामले में कहा गया है कि बिकोल क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कम दबाव वाले क्षेत्र एलपीए के कारण pilot को मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा। Albay में दुर्घटनाग्रस्त हुआ Cessna विमान लूजोन हवाई क्षेत्र में समस्याओं का सामना करने वाला अपनी तरह का दूसरा विमान है। 25 जनवरी को एक छह सीटों वाला जनरल एवी Cessna 206 कोयन घरेलू हवाई अड्डे से लगभग 60 किलोमीटर दूर मैकॉनकोन, इसाबेला के राडार से गायब हो गया।
जहां इसने दोपहर दो बज के सोलह मिनट बजे उड़ान भरी थी। आरपी पता लगाने के प्रयासों के बावजूद पर्वतीय क्षेत्र में मौसम और वनस्पति आवरण ने कथित तौर पर हवाई खोजों को प्रभावित किया है और जमीनी खोज टीमों के लिए भी मौसम असहयोगी रहा है। पीएआरसीसी ने 14 फरवरी को एक रिपोर्ट में कहा कि 21 दिनों के सा ऑपरेशन के बावजूद अभी तक आरपी का कोई पता नहीं चला है। इसलिए वर्तमान में संबंधित विमान अभी भी लापता है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। इस तरह की और सामग्री के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।